असम के दरांग जिले में 800 घरों को बुल्डोजर चलाकर ढहा दिया गया है। अवैध अतिक्रमण पर सरकारी कार्रवाई में ये मकान ध्वस्त कर दिए गए। इससे सैकड़ों मुस्लिम बेघर हो गए हैं। जिले में भारी बारिश हो रही है और इनके सिरों से छत गायब है। बारिश से बच्चों को बचाने के लिए लोग तरपाल और टीन शेड का सहारा लिए हुए हैं। इसका वीडियो वायरल होने पर सरकार की आलोचना हो रही है। ये एक्शन सिपाझर इलाके में हुआ है, जहां करीब 4500 बीघा जमीन खाली कराई गई है। यहां आबाद चार धार्मिक स्थल और प्राइवेट संस्थान भी गिरा दिए गए हैं। पुलिस बल और पैरा मिलिट्री फोर्सेज की मौजूदगी में यह कार्रवाई की गई। इसको लेकर कांग्रेस ने सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस सांसद अब्दुल खलीक ने सरकार की कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए Gauhati high court का एक आदेश जारी किया है। खलीक ने कहा कि उच्च न्यायालय ने संक्रमण काल में किसी भी तरह की बेदखली कार्रवाई से बचने की बात कही थी। ये आदेश चीफ जस्टिस की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने दिया था। इसके बावजूद सरकार ने ऐसा कदम उठाया है। अवैध अतिक्रमण पर यह एक्शन मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा सरकार के उस वादे का हिस्सा माना जा रहा है, जिसमें उन्होंने राज्य की सतहत्तर हजार बीघा जमीन को अवैध कब्जा मुक्त कराने के साथ युवाओं को रोजगार देने की बात कही थी। लेकिन आपदा काल और हाई कोर्ट के आदेश के बीच हुई कार्रवाई आलोचना का सबब बन गई है। एक्टिविस्ट akhil gogoi ने कहा कि हम अमानवीय तरीके से की गई बेदखली की निंदा करते हैं। पार्टी के अशरफुल इस्लाम ने कहा कि हमारी मांग है कि बेदखली से पहले सरकार उनके पुनर्वास की व्यवस्था करे। दरांग जिला असम के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में बसा है। उत्तर में भूटान है, डफाल पहाड़ियाँ और दक्षिण में ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, जहां बंगाली समुदाय के भी मुस्लिम बसे हुए हैं, जो इस कार्रवाई का निशाना बने हैं। असम सरकार की इस कार्रवाई को लेकर मुस्लिम एक्टिविस्ट मुस्लिम नेताओं से भी सवाल पूछ रहे हैं। राज्य में Maulana badruddin ajmal मुसलमानों के बड़े नेताओं में से एक माने जाते हैं। उन्हें भी ट्विटर पर टैग करके अतिक्रमण कार्रवाई का शिकार बने लोगों के पुनर्वास का इंतजाम किए जाने की अपील की जा रही है।